एक घंटे में सभी Tenses सिखाने वाली वीडियो तो मैं पहले ही बना चुकी हूँ, लेकिन आज की ये वीडियो और भी ज़्यादा चमत्कार करने वाली है आपके सामने, क्योंकि आज इस वीडियो में में आप सीखने वाले हैं सभी Tenses. एक सेंटेंस से मैं आपको सभी टेंस सिखा दूंगी, सभी तरीके के सेंटेंस बनाना सिखा दूंगी। तो गाइज अगर आप वीडियो में एंड तक बने रहे तो आपके लिए खास Trick है जिसकी वजह से आप कभी भी गलत सेंटेंस नहीं बनाएंगे। तो उसके लिए आपको वीडियो में एंड तक बने रहना होगा। Hey guys, my name is Kanchan and you are watching me on English Connection. जल्दी जल्दी चीज़ों को कंप्लीट करेंगे, बट हर एक चीज़ को मैं बारीकी से बताऊंगी, कोई भी चीज़ छूटने नहीं पाएगी, इसलिए आप भी वीडियो का एक भी सेकेंड मत छोड़िएगा। तो सबसे पहले बात करेंगे कि Tenses क्या होते हैं। Tenses तीन तरीके के होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। क्या होते हैं? प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। उनके अंदर कैटेगरीज होती हैं, indefinite, continuous, perfect, perfect continuous. तो तीन के अंदर ये चार और इनके अंदर पांच पांच तरीके के Sentences होते हैं। अफर्मेटिव यानी कि पॉजिटिव सेंटेंस, नेगेटिव, ठीक है, और इंटरोगेटिव में वन एंड टू, दो तरीके के इंटरोगेटिव होते हैं, मैं बताऊंगी। और फिर होते हैं नेगेटिव इंटरोगेटिव, जिसमें कि नकारात्मक भी शब्द आते हैं और साथ में प्रश्न भी पूछा जाता है। अब आगे बढ़ते हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है हेल्पिंग वर्ब को सीखना। सारा गेम हेल्पिंग वर्ब का है। अगर हेल्पिंग वर्ब को शुरू में रख दिया तो क्वेश्चन बन जाता है। तो समझिएगा कि इनडेफिनिट में यूज होते हैं do, does, did, will, shall, और कंटिन्यूअस Tenses में यूज होते हैं is, am, are, was, were, और साथ में विल के साथ बी लगा के यूज करते हैं। सब आगे समझेंगे आप। परफेक्ट में हम यूज करते हैं हैज, हैव, हैड। तो ये मेन हेल्पिंग वर्ब्स हैं। जब हम परफेक्ट कंटिन्यूअस में आते हैं तब हम इन्हीं के साथ हैज, हैव, हैड के साथ बीन का यूज कर लेते हैं। अब आते हैं मेन वर्ब पे। ये थे हेल्पिंग वर्ब। मेन वर्ब जो मेन क्रियाएं होती हैं वो तो ये होते हैं कि इनके फॉर्म्स होते हैं। जैसे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो है ये मेन वर्ब होती है, इसकी सेकंड फॉर्म होती है और थर्ड फॉर्म होती है। जैसे कि प्ले वर्ब है खेलना, इसकी सेकंड फॉर्म में ईडी लगा दिया प्लेड, और थर्ड फॉर्म भी है प्लेड। ये आसान है। लेकिन इस तरीके से भी वर्ब होते हैं जैसे कि राइट मीन्स लिखना, इसकी सेकंड फॉर्म है रोट और थर्ड फॉर्म है रिटन। तो ये याद करने पड़ते हैं। अब आपने समझ लिया हेल्पिंग और मेन वर्ब। अब समझिए पर्सन, जो आई, वी, यू, दे, इन्हें कैटेगराइज किया गया है। ये कहलाते हैं first, second, third person. First में आई और वी ये सिंगुलर है, ये प्लूरल है। सेकंड में सिर्फ यू है। थर्ड पर्सन सिंगुलर में ही, she, it या किसी का नाम है, किसी एक व्यक्ति का नाम, और थर्ड पर्सन प्लूरल में दे आता है। ठीक है, अब एक चीज़ जानना ज़रूरी है कि जब हम इनडेफिनिट Tenses के Sentences बनाते हैं तो उसमें हम यूज़ करते हैं we one का। ठीक है, उसके अलावा कुछ एक्सेप्शंस हैं, जैसे कि एक टेंस में आप पाएंगे कि हम we to का भी यूज़ करेंगे, कहाँ पर मैं बताऊंगी। और जब हम कंटिन्यूअस में आएंगे तो इसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G लगाकर यूज़ करते हैं। और जब हम परफेक्ट में आते हैं तो हम यहाँ पर हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं। और जब हम परफेक्ट कंटिन्यूअस में आते हैं तब हम यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G लगाकर ही यूज़ करते हैं इस तरीके से। लेकिन फ़र्क यहाँ पर आप पाएंगे कुछ और होगा। तो गाइज वीडियो में एंड तक बने रहे, सब चीज़ें समझेंगे। ये आपने चीज़ें समझ ली। अब स्ट्रक्चर देख लेते हैं। पॉजिटिव सेंटेंस, एक बेसिक सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट, वर्ब, ऑब्जेक्ट। तो सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब आती है, फिर ऑब्जेक्ट। अब वर्ब में मैंने आपको बताया एक होती है हेल्पिंग वर्ब, दूसरी होती है मेन वर्ब। तो यहाँ पे दोनों है, अगर दोनों का यूज करते हैं तो पहले हेल्पिंग वर्ब फिर मेन वर्ब आता है। ये स्ट्रक्चर है। नेगेटिव में आएंगे तो सब्जेक्ट फिर हेल्पिंग और मेन वर्ब के बीच में नॉट।
फिर ऑब्जेक्ट इंट्रोगेटिव में आएंगे, सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब को रख देंगे। वो इंट्रोगेटिव जिन्हें क्या करके सवाल पूछा जाए और जवाब में हाँ ना आए, उनके लिए ये स्ट्रक्चर है कि सबसे पहले हम हेल्पिंग वर्ब से शुरुआत करते हैं, फिर सब्जेक्ट, मेन वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट। और जब हम क्वेश्चन वर्ड वाले इंट्रोगेटिव यूज़ करते हैं तब हम सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड रखते हैं, तब उसके बाद वही स्ट्रक्चर होता है जो इसका है। यानी कि केवल एक बात का ध्यान रखना है कि जो इंट्रोगेटिव का स्ट्रक्चर है उसमें सबसे पहले आप क्वेश्चन वर्ड को रख दें। फिर आते हैं नेगेटिव इंट्रोगेटिव बनाते हैं, तो यहाँ पे आप ध्यान दें नेगेटिव इंट्रोगेटिव जब इस स्ट्रक्चर के साथ बनेगा तो यहाँ पे सब्जेक्ट के बाद नॉट का यूज़ करेंगे, और जब इस स्ट्रक्चर में बनेगा तो भी हम सब्जेक्ट के बाद एक्स्ट्रा क्या लग रहा है, बस ये नॉट। तो यहाँ ये ध्यान देना है कि आपको सब्जेक्ट के बाद नॉट यूज़ करना है, तब मेन वर्ब यूज़ करना है। अब आते हैं कॉन्ट्रैक्शन में। कॉन्ट्रैक्शन किस चीज़ का, हेल्पिंग वर्ब और नॉट का कॉन्ट्रैक्शन। जैसे कि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब और नॉट है, तो मान लीजिए इज और नॉट है, तो इसका मैं कॉन्ट्रैक्ट करूंगी जब इन्हें, तो मैं बोलूंगी इजंट, ठीक है। यहाँ से ओ रिमूव होता है और यहीं अपॉस्ट्रोफी लगता है, तो ये तो पास पास में थे, जुड़ गए। यहाँ देखिए कि हेल्पिंग वर्ब यहाँ है और नॉट यहाँ है, बीच में सब्जेक्ट है, इन्हें कैसे जोड़ें? तो इस केस में आप ये कर सकते हैं, अगर क्वेश्चन वर्ड है तो ठीक है, आप हेल्पिंग वर्ब और नॉट को जोड़ेंगे, यानी इस केस में आप सब्जेक्ट के बाद नॉट नहीं रखेंगे, ये पहले जुड़ जाएगा इनके साथ और फिर मेन वर्ब और ऑब्जेक्ट, उस तरीके से। क्लियर कॉन्ट्रैक्शन समझना ज़रूरी था क्योंकि यहाँ गलतियाँ हो जाती हैं। अब एक एक करके हम चीज़ों को समझते जाएंगे और बहुत ही जल्दी, बहुत ही आसानी से सब कुछ सीधा सटीक आपके माइंड में बैठने वाला है, इसलिए देखते चलिए। प्रेजेंट इंडेफिनिट में मैंने क्या कहा था आपको कि हम सब में इंडेफिनिट में वी वन यूज़ करते हैं, तो ही, she, it या किसी का नाम हो और सेंटेंस हो पॉजिटिव, तब हम वहाँ पर एस लगा देंगे वी वन में, ठीक है। और उसके अलावा ये आए तो हम एस नहीं लगाएंगे, सिर्फ वी वन यूज़ करेंगे। और जैसे ही हम नेगेटिव या फिर इंटरोगेटिव बनाएंगे तब हम वी वन ही यूज़ करते हैं और हेल्प लेते हैं डज और डू का, तब हम इनका सहारा लेते हैं डू और डज का। अब आप समझिए, वह पत्र लिखता है, जो काम रिपीट होता है, ता है, ती है, ते है आते हैं, वो प्रेजेंट इंडेफिनिट के कहलाते हैं, इससे आप पहचान जाएंगे। अब इसमें हम यूज़ करने वाले हैं, क्योंकि मैंने कहा कि वी वन में एस लगाएंगे, अगर इसमें से कुछ है तो ये ही है तो हम बोलेंगे ही राइट्स अ लेटर। अगर यू होता तो एस ना लगाते, बोलते you write a letter. Clear. अब नेगेटिव जब बनाएंगे ये नहीं, तब हम यूज करेंगे डज का, ही के साथ does, he does not write a letter. तो हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब के बीच में नॉट। शुरू में बता रही हूँ, स्ट्रक्चर को बहुत अच्छे से समझिएगा। फिर आते हैं, एक बनाते हैं हम इंट्रोगेटिव। तो क्या से पूछ रही हूँ, क्या वह पत्र लिखता है, जवाब हाँ या ना में मिलने वाला है, तो हम पहले क्या रखेंगे, helping verb. Does he write a letter. तो देखिए बस इसमें से आपको ये बाहर कर देना, यहाँ नेगेटिव था लेकिन यहाँ नहीं है, नहीं इसलिए नहीं आ रहा, does he write a letter. अब है वह पत्र क्यों लिखता है, तो क्यों क्वेश्चन वर्ड सबसे पहले इसको ले जाइए, वाई, फिर आगे वही है जो ऊपर आप देख रहे हैं, why does he write a letter. Clear हुआ। अब एक देख लेते हैं नेगेटिव इंट्रोगेटिव, वह पत्र क्यों नहीं लिखता है, दोनों आ गए यहाँ, why does he not write a letter. तो यहाँ पे देखिए हमने नॉट कहाँ रखा है, सब्जेक्ट के बाद, ठीक है।
अब इसके लिए आपके लिए एक होमवर्क अभी अभी करना है आपको, डज नॉट के कॉन्ट्रैक्शन के साथ आप लिखिए। इसी सेंटेंस को जब हम डज और नॉट को कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा, मैंने आपको बताया, तब हम इन दोनों को जोड़ के सब्जेक्ट से पहले रखते हैं। इसे फटाफट कमेंट सेक्शन में लिखिए, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। अब आते हैं पास्ट इंडेफिनिट। पास्ट इंडेफिनिट में हम सब के साथ, जितने भी यहाँ पे आप देख रहे हैं पर्सन या किसी का नाम है, सबके साथ हम वर्ब की सेकेंड फॉर्म यूज करते हैं पॉजिटिव सेंटेंस में। जैसे ही नेगेटिव या इंट्रोगेटिव बनाएंगे हम डिड का यूज करेंगे और तब हम डिड के साथ वी वन यूज करेंगे, जैसे मैंने कहा। तो we to सिर्फ और सिर्फ पास्ट इंडेफिनिट के पॉजिटिव सेंटेंस में यूज होता है। उसने पत्र लिखा, सेकेंड फॉर्म यूज करनी है, ही रोट अ लेटर। अब जब नेगेटिव बनाएंगे तो रोट नहीं आएगा, उसने पत्र नहीं लिखा, क्या बोलेंगे, he did not write a letter. Clear structure आप समझ ही चुके हैं। अब क्या उसने पत्र लिखा, डिड को पहले ले जाइए, did he write a letter, तो डिड के साथ वी वन। अब आते हैं उसने पत्र क्यों लिखा, क्योंकि इंग्लिश सबसे पहले, why did he write a letter, clear हुआ। अब देखिए नेगेटिव इंट्रोगेटिव बना लेते हैं, क्यों नहीं, तो why did he not write a letter. Clear हो गया अब आपके लिए। अब एक और आपके लिए सवाल, डिड नॉट के कॉन्ट्रैक्शन के साथ आप लिखिए कमेंट सेक्शन में, इसी सेंटेंस को डिड और नॉट के कॉन्ट्रैक्शन के साथ लिखना है। जल्दी से करिए, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। फ्यूचर इंडेफिनिट में आते हैं, यहाँ हम यूज़ करते हैं शैल और विल का, आई वी के साथ शैल, बाकी सब के साथ विल, लेकिन मॉडर्न इंग्लिश में आई और वी के साथ भी विल का यूज़ कर सकते हैं, इसलिए इसे मैंने इसी कैटेगरी में रखा है। तो आराम से आप सबके साथ विल का यूज़ कीजिए। वह पत्र लिखेगा, यहाँ हम बोल रहे हैं he will write a letter. तो सिंपल, यहाँ आपको कुछ टेंशन नहीं लेनी, यहाँ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करनी है और हेल्पिंग वर्ब साथ में आ रही है पॉजिटिव में भी। वह पत्र नहीं लिखेगा, he won't write a letter. Won't क्या है, विल और नॉट का कॉन्ट्रैक्शन है, इसकी स्पेलिंग बदल जाती है, इसलिए मैंने इसे लिख के दिखा दिया। याद रखिएगा विल नॉट का कॉन्ट्रैक्शन वोंट। फिर आते हैं क्या वह पत्र लिखेगा, विल को सबसे पहले ले जाएंगे, will he write a letter. फिर वह पत्र कैसे लिखेगा, कैसे की English how, how will he write a letter. अब वह पत्र कैसे नहीं लिखेगा, negative interrogative, how will he not write a letter. अब विल नॉट के कॉन्ट्रैक्शन जो मैंने आपको बताया कि क्या होता है, इसके साथ आपको लिखना है कमेंट सेक्शन में। एक बार फिर से देख लीजिए, आप रोक सकते हैं वीडियो को, पॉज करते जाइए और लिखते जाइए ताकि आपकी प्रैक्टिस होती जाए। अब आते हैं कंटिन्यूस में, इनडेफिनिट क्लियर हो गया। कंटिन्यूस में आते हैं तो यहाँ पे हम यूज करते हैं एम, इज और आर। एम सिर्फ और सिर्फ आई के साथ यूज होता है, ही, she, it या किसी के नाम के साथ इज यूज होता है, वी, यू, दे के साथ आर यूज होता है। वह पत्र लिख रहा है, यहाँ पे काम कंटिन्यू रहता है, जारी है, तो मैं क्या बोलूँगी, ही इज। मैंने बताया आपको कंटिन्यूस में सब में आप आई एन जी जोड़ेंगे मेन वर्ब के साथ, तो राइट के साथ I N G writing, he is writing a letter. ये तो बहुत ही आसान टेंस है। वह पत्र नहीं लिख रहा है, he is not writing a letter. तो हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब के बीच में नॉट। फिर आएंगे क्या वह पत्र लिख रहा है, इसको सबसे पहले ले जाइए, is he writing a letter.
अब आते हैं वह पत्र कैसे लिख रहा है, how, how is he writing a letter. अब आते हैं नेगेटिव इंट्रोगेटिव, वह पत्र क्यों नहीं लिख रहा है, तो इसका जवाब आपको देना है। अब आप सीख गए कि नेगेटिव इंट्रोगेटिव कैसे बनाते हैं, और इसके साथ साथ इज नॉट के कॉन्ट्रैक्शन के साथ भी आप इसे लिख कर दिखाइएगा, ठीक है। चलिए पास्ट कंटिन्यूअस में आते हैं। यहाँ पे आप पाएंगे कि हम दो यूज करते हैं, वॉज, वर और आई के साथ। यहाँ पे देखिए वहाँ एम था आई के साथ स्पेशल, यहाँ आई के साथ भी वही यूज होगा जो ही, शी, इट और नाम के साथ यूज होता है, I was, ठीक है, और you were, we you they के साथ वर। अब देखिए वह पत्र लिख रहा था, he was writing a letter, he के साथ वॉज, you होता तो वर आ जाता, you were writing a letter. वह पत्र नहीं लिख रहा था, वॉज नॉट राइटिंग, सिंपल। अब क्या वह पत्र लिख रहा था, वॉज को पहले ले जाइए, was he writing a letter, simple. अब क्वेश्चन वर्ड के साथ वह पत्र कब लिख रहा था, कब के English when, when was he writing a letter. अब देखिए वह पत्र कब नहीं लिख रहा था, तो व्हेन और सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाएंगे। इसको आपको करना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलिए फ्यूचर कंटिन्यूअस में आते हैं, और फ्यूचर कंटिन्यूअस में जो आपने देखा कि हम फ्यूचर में विल शैल का यूज़ कर रहे थे इंडेफिनिट में, यहाँ हम बी साथ में जोड़ देंगे और आई वी के साथ शैल भी यूज़ करिए, बाकी सबके साथ विल बी, और मैंने बताया आपसे कि आई वी के साथ भी विल बी यूज़ कर सकते हैं। वह पत्र लिख रहा होगा, ये हम कब यूज़ करते हैं सेंटेंस, जैसे मैंने मा-, मान लीजिए बोल दिया कि कल दोपहर दो बजे वह पत्र लिख रहा होगा, तो किसी समय पे ये काम जारी रहेगा, तो हम बोलेंगे he will be writing a letter. अब आप पा रहे हैं कि हम हेल्पिंग वर्ब दो वर्ड के यूज़ कर रहे हैं, अभी तक सिंगल थे, है ना। अब देख रहे हैं विल के साथ बी लगा हुआ है, तो यहाँ नॉट के लिए समझना है कि विल नॉट बी लगाएंगे या विल बी नॉट लगाएंगे। तो देखिए वह पत्र नहीं के लिए ही विल नॉट बी, तो विल, विल और बी के बीच में नॉट लगेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। Will not be writing a letter. क्या वह पत्र लिख, तो यहाँ भी ये ही जो है विल और बी के बीच में आएगा। हम ये नहीं बोलेंगे will be he writing a letter, will he be writing a letter. Clear? तो जब दो वर्ड के आए तो पहले वाले के बाद आपको जो भी चीज़ डालनी है पहले वाले के बाद डालनी है, यानी कि नॉट डालना है तो और सब्जेक्ट डालना है तो he will be writing a letter. Clear? क्या वह पत्र नहीं लिख रहा होगा, will he be not writing a letter. क्या ये सही लग रहा है? ये गलत है गाइस, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा जो भी चीज़ आएगी विल बी के बीच में आएगी, तो यहाँ सब्जेक्ट और नॉट दोनों को आना है और विल बी के बीच में आना है। सही क्या होगा, विल ही नॉट बी. तो देखिए विल यहाँ है, बी यहाँ है, ही और नॉट दोनों बीच में आए। Will he not be writing a letter. Clear हो गया। वह पत्र क्यों लिख रहा होगा, why will he be writing a letter. अब आगे आपके लिए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस आपके लिए पूरे हो गए। यहाँ मैंने आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा, समझना जरूरी था, आगे पूछूंगी। Present perfect he she it name, इनके साथ हैज और सबके साथ आई वी यू दे के साथ हैव और साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो उसने पत्र लिखा है। प्रेजेंट परफेक्ट हम यूज़ करते हैं जब कोई काम पूरा हो चुका है, तो हमेशा चुका है, चुकी है ऐसा सेंस नहीं आता। आ है, ई है, ए है, ऐसे भी साउंड आते हैं। लिखा है यानी आ है, ठीक है। तो ये साउंड आया, समझ लीजिए अभी से कनेक्टेड है, प्रेजेंट परफेक्ट है। ही हैज फिर रिटन अ लेटर, तो हैज के साथ थर्ड फॉर्म। यू होता you have written a letter, they होता they have written a letter. हमेशा थर्ड फॉर्म यूज होगी सभी परफेक्ट Tenses में। उसने पत्र नहीं लिखा है, हैज और रिटन के बीच में नॉट लगा दिया। क्लियर? अब देखिए क्या उसने पत्र लिखा है, हैज को पहले ले जाइए, has he written a letter. अब उसने पत्र क्यों लिखा है, क्यों को इंग्लिश सबसे पहले, why has he written a letter. अब पास्ट परफेक्ट में आते हैं, यहाँ पे सब के साथ हम यूज करेंगे हैड का और इसके साथ भी वर्ब के थर्ड फॉर्म। उसने पत्र लिखा था, ठीक है, तो लिखा था बोल रहे हैं। अब देखिए he had written a letter, इसकी भी पहचान चुका था, चुकी थी, चुके थे, या फिर आ था, ई थी, ए थे जैसे साउंड आए। ही हैड के साथ वर्ब के थर्ड फॉर्म, नॉट बनाना है, उसने पत्र नहीं लिखा, बस इन दोनों के बीच में नॉट लगा दिया। अब क्या से करेंगे अगर सवाल, क्या उसने पत्र लिखा, हैड पहले ले जाइए, had he written a letter. अब देखिए उसने पत्र कब, कब की इंग्लिश पहले कब लिखा था, when, when had he written a letter. Clear हो गया। अब फ्यूचर परफेक्ट में आते हैं और इसके साथ एक चीज़ और बता दूं कि यहाँ पे आप इंट्रोगेटिव नेगेटिव, नेगेटिव इंट्रोगेटिव बना सकते हैं बड़े आराम से, आपको ट्राई करते रहना है। फ्यूचर परफेक्ट में आते हैं, यहाँ सबके साथ आप विल हैव यूज़ कीजिए, आई और वी के साथ शैल हैव यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब एक चीज़ आसान हो रही है तो उसे आसान ही रहने देते हैं, सबके साथ विल हैव यूज़ कीजिए। फ्यूचर परफेक्ट में सेंटेंस है वह दो बजे तक पत्र लिख चुका होगा। कोई काम कंप्लीट होने की बात होती है परफेक्ट में, तो मैंने टाइम दे दिया कि वो दो बजे तक पत्र लिख चुका होगा। He will have written a letter by two o'clock, तक के लिए बाय। तो इस तरीके से आपने यहाँ भी देखा कि हम विल हैव यूज कर रहे हैं, ठीक है, दो वर्ड वाले, तो जो भी आएगा विल और हैव के बीच में आएगा, चाहे सब्जेक्ट हो चाहे नॉट हो। देखिए नेगेटिव, वह दो बजे तक पत्र नहीं लिख चुका होगा, he will not have written a letter by two o'clock. अब क्वेश्चन, क्या वह दो बजे तक पत्र लिख चुका होगा, विल ही हैव, तो विल और हैव के ही बीच में आ रहा है जो है, will he have written a letter by two o'clock. अब क्वेश्चन वर्ड के साथ कितने बजे तक लिख चुका होगा पूछें तो कितने बजे तक, by what time, by what time will he have written a letter. Clear. अब आते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में, तो आपके लिए परफेक्ट Tenses भी कंप्लीट हो गए। अब जब परफेक्ट कंटिन्यूअस में आएंगे तो यहाँ क्या होता है कि आप यूज करते हैं हैज बीन और हैव बीन, इनके साथ ये, इनके साथ ये। इसकी खासियत क्या होती है मैंने बताया, इसमें हम यूज करते हैं वर्ब में आई एन जी और साथ में हम क्या यूज करते हैं बीन का। तो जब बीन यूज हो गया यानी कि थर्ड फॉर्म भी आ रही है और आई एन जी, इसीलिए इसका नाम है परफेक्ट कंटिन्यूअस। यहाँ पे होता क्या है कि वह आधे घंटे से पत्र लिख रहा है, तो कंटिन्यू तो है लेकिन ये भी बताया गया कि कब से कोई चीज़ शुरू हुई है। तो ये चीज़ होता है कि यहाँ पे या तो ड्यूरेशन दिया होगा या तो ये दिया होगा कितनी बजे से कोई चीज़ शुरू हुई।
तो इसके लिए हम बोलेंगे ही हैज़ बीन यूज़ किया, फिर वर्ब में I N G he has been writing a letter for half an hour अब ध्यान दें आप यहाँ पर कि हमने फॉर का यूज़ किया तो इस टेंस में हम सिंस और फॉर दो चीज़ें यूज़ करते हैं टाइम के लिए। अगर ड्यूरेशन है तब हम फॉर यूज़ करते हैं, यानी कोई एग्जैक्ट टाइम नहीं दिया हुआ है, ठीक है? और सिंस हम यूज़ करते हैं जब कोई भी एग्जैक्ट पॉइंट इन टाइम दिया है। अगर मैं बोलती वह दो बजे से पत्र लिख रहा है, तब मैं बोलती he has been writing a letter since two o'clock exact timing या फिर सिंस मंडे सोमवार से। लेकिन हमने ड्यूरेशन दी है कि आधे घंटे से या फिर दो घंटे से, तब हम फॉर का यूज़ करेंगे। अब नेगेटिव आते हैं, वह आधे घंटे से पत्र नहीं लिख रहा है तो नॉट कहाँ आएगा? हैज़ और बीन के बीच में आएगा। He has not been writing a letter for half an hour. Clear? अब जब प्रश्न बनाएँगे क्या वह आधे घंटे से, तो हैज़ को सबसे पहले ले जाएँगे, फिर ही और been. Has he been writing a letter for half an hour. अब क्वेश्चन वर्ड के साथ वह आधे घंटे से पत्र क्यों लिख रहा, why has he been writing a letter for half an hour. Clear? अब देखिए नेगेटिव इंट्रोगेटिव, वह आधे घंटे से पत्र क्यों नहीं लिख रहा है, ये आपको बनाना है। जल्दी से कमेंट सेक्शन में इसकी इंग्लिश आपको लिखनी है। अब आते हैं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में, तो यहाँ पे आप पाएँगे कि इन सब के साथ आप यूज करेंगे हैड बीन, फिर वर्ब में आईएनजी। तो सवाल, वह आधे घंटे से पत्र लिख रहा था, ये एक पॉजिटिव सेंटेंस है। ही हैड बीन, अब था है ना, लिख रहा था। He had been writing a letter for half an hour. Negative बनाएँगे हैड और बीन के बीच में not. He had not been writing a letter for half an hour. अब इंट्रोगेटिव, क्या वह आधे घंटे से, तो had he been writing a letter for half an hour. अब आएँगे आगे क्वेश्चन वर्ड के साथ, वह आधे घंटे से पत्र क्यों, तो why, why had he been writing a letter for half an hour. Clear हुआ? अब देखिए वहाँ तक आप समझ गए। अब यहाँ पे आप पाएँगे कि तीन वर्ड, अभी तक आपने दो वर्ड के हेल्पिंग वर्ब देख लिए साथ में थे, तो आपने बीच में उनके नॉट या फिर सब्जेक्ट डाल दिया। यहाँ पर इन सब के साथ हम यूज़ कर सकते हैं विल हैव बीन, और आई और वी के साथ शैल हैव बीन भी आप यूज़ करते हैं, आपके ऊपर है। तो यहाँ देखिए हमने यूज़ किया विल हैव बीन यूज़ करना है, तो यहाँ पे नॉट कहाँ पर आएगा, यहाँ पे सब्जेक्ट कहाँ आएगा, विल और हैव के बीच में या हैव और बीन के बीच में, देखते हैं। तो देखिए वह आधे घंटे से पत्र लिख रहा होगा। यहाँ सिचुएशन ये है कि मैंने मान लीजिए कल कह दिया, कल दो बजे, कल दोपहर दो बजे वह आधे घंटे से पत्र लिख रहा होगा, किसी समय पे वो काम किसी समय से शुरू होकर जारी रहेगा। तो अब देखिए ही विल हैव बीन, ये तो लिखा, राइटिंग अ लेटर ये भी समझ आ गया। नेगेटिव में क्या करना है, नॉट कहाँ लाना है, तो विल के बाद ही लाएँगे, यानी कि जब भी दो या तीन क्या है आपको पहले वाले वर्ड के बीच में लाना है, पहले वाले वर्ड के बाद में लाना है। तो पहला वर्ड विल है तो इसके बाद ही सब चीज जुड़ेगा। He will not have been writing a letter for half an hour. Question पूछेंगे तो देखिए will he have been writing a letter for half an hour, क्या से शुरू था क्वेश्चन वर्ड के साथ, वह आधे घंटे से पत्र क्यों लिख रहा होगा, why will he have been writing a letter for half an hour. Clear हो गया अब आपके लिए। अब नेगेटिव इंट्रोगेटिव भी देख लीजिए, वाई विल ही नॉट, वह आधे घंटे से पत्र क्यों नहीं लिख रहा होगा, why will he not have been writing a letter for half an hour.
क्लियर? अब विल नॉट के कॉन्ट्रैक्शन के साथ आपको इसे लिख के बताना है। तो इस तरीके से आपने इनडेफिनिट से लेके परफेक्ट कंटिन्यूअस तक सब कुछ समझ लिया। एक बार वीडियो को फिर से देख लेंगे, सब कुछ समझ में आ जाएगा। अब गाइज इस तरीके से ये वीडियो तो कंप्लीट होती है, लेकिन जो मैंने ट्रिक कही थी आपको वो देना बाकी है। तो मैंने आपको बताया कि हेल्पिंग वर्ब मैंने शुरू में बताया कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इन्हें समझना। तो देखिएगा कि याद करने की बजाय जो मैं इधर लिख रही थी उन्हें याद करें कि ही के साथ ये, शी के साथ ये, आई के साथ ये, वी के साथ, इस चीज़ को समझ लीजिए, कभी गलती नहीं होगी। ही, शी, इट और नेम, इन्हें हम सिंगुलर प्लूरल में डिवाइड कर लेते हैं। सिंगुलर यानी एक वचन, प्लूरल यानी बहुवचन। वह, ही, शी, इट, यह, किसी एक व्यक्ति का नाम, सब सिंगुलर हैं, एक वचन है, इनके साथ ये एस वाले वर्ड्स आते हैं। तो देखिए डज में भी एस, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी। आप पाएंगे इसमें जितने भी एस वाले हैं वो इस कैटेगरी में हैं। तो सिंगुलर के साथ सिंगुलर वर्ब, एस वाले वर्ब सिंगुलर हैं सारे, ये याद रखिएगा। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब आती है। अब आप कहेंगे आई एक्सेप्शन है, तो मैं बताती हूँ, वी और दे प्लूरल है, वी मीन्स हम, दे मीन्स वे, तो इनके साथ डू बिना एस वाले वर्ड्स आएंगे, आर, वर, हैव, इनमें एस कहीं नहीं है, तो ये प्लूरल है। सब्जेक्ट और वर्ब में उल्टा होता है, सब्जेक्ट में एस लगाओ प्लूरल हो जाता है, वर्ब में एस लगाओ सिंगुलर हो जाता है, याद रखिएगा। अब आई भी तो सिंगुलर है, लेकिन आई एक एक्सेप्शन है, आई के साथ प्लूरल वाली वर्ब आती है हमेशा, लेकिन दो जगहें छोड़ के, एक मैंने बताया एम बना है, इसके लिए कंटिन्यूअस में यूज़ करते हैं आप, और वॉज भी पास्ट कंटिन्यूअस में जब आप वॉज यूज़ करते हैं, या फिर प्रेजेंट इंडेफिनिट में सिंपल Sentences हैं जैसे कि आई वॉज हैप्पी, तो एम और वॉज को छोड़ के हमेशा इसके साथ प्लूरल वर्ब यूज़ कीजिए, आई डू, आई हैव, इस तरीके से। और यू एक ऐसा एक्सेप्शन है, ये आसान है, ये सिंगुलर प्लूरल दोनों के लिए यू यूज़ होता है, यानी आप अकेले हैं तो भी मैं कहूँगी यू, आप कई लोग हैं तो भी मैं कहूँगी यू, और इनके साथ हमेशा यू के साथ प्लूरल वर्ब आती है, इसके साथ कभी सिंगुलर वर्ब नहीं आती। उम्मीद करती हूँ कि अभी तक आपने ऐप को डाउनलोड कर लिया होगा, और ये भी उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो को आप इतना शेयर करेंगे, अपने सभी फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करेंगे, ताकि जिन्हें भी ये लगता है कि टेंस सीखना मुश्किल है उनके लिए ये बात झूठी साबित हो। मैं चाहती हूँ कि लोग कहें कि इंग्लिश आसान है, Tenses सीखना तो बहुत ही आसान है, और Tenses के ही बेसिस पे हम डेली बोलते हैं। तो गाइस ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए इस वीडियो को, और हाँ अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी करते जाइएगा, उसके बाद बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिएगा, और प्लीज़ शेयर तो ज़रूर कीजिएगा। Thank you.